अगली जो हमारी डेटा टाइप है that is very famous data type called Boolean data. और बुलियन डेटा को हम अब देखते हैं। मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ। बुलियन डेटा को हम डिफाइन करते हैं। यहाँ पे बुलियन डेटा क्या होता है, बुलियन डेटा ये कल भी मैंने आपको डेटा बताया था, Boolean data, data with only two possible values, data with only two possible values, ठीक है, यानी कि ऑन कर दिया किसी चीज़ को या ऑफ कर दिया, ठीक है, या आप कह दें ट्रू या फॉल्स। तो जब कोई डेटा आपके पास इस तरीके से आता है कि आप सिर्फ दो किस्म का उसके अंदर चीज़ों को देख सकते हैं, सिर्फ दो किस्म की चीज़ों को देख सकते हैं, that is called Boolean data. और बुलियन डेटा बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि आपने आपने देखा होगा अक्सर औक़ात जब आप सर्वे कर रहे होते हैं तो वहाँ पे बुलियन डेटा बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। क्यों बुलियन डेटा ज़्यादा यूज़ होता है वहाँ पे? क्योंकि लोग जो हैं वो इस चीज़ को पसंद करते हैं कि आपने किसी चीज़ को चेक किया या अनचेक किया। सो बुलियन डेटा का यूज़ आपके डेटा कलेक्शन मेथड के अंदर बहुत ज़्यादा होता है। If you are actually working on conducting some kind of surveys, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप बुलियन डेटा को अच्छे से जो है वो पढ़ लें, ठीक है।